हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर मीता है और मैं पिछले 12 सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। जब भी मैं पेशेंट को देखती हूँ, जब वो कंसल्टिंग ख़त्म करते हैं, तब उनका सिर्फ एक ही सवाल होता है कि मैम, कोरोना के बाद से हमारे बाल काफ़ी झड़ रहे हैं, काफ़ी hair loss हो रहा है, तो उसके लिए हम क्या करें, आप कुछ बताइए। लेकिन क्लिनिक में हमारे पास इतना समय नहीं होता है कि हम सारे पेशेंट को ऐसा बता सकें कि उसे क्या खाना है, क्या लगाना है। तो मैंने सोचा उसी के लिए एक वीडियो बना लेती हूँ जो मैं अपने पेशेंट के साथ, आप सबके साथ शेयर कर सकूँ, ताकि वो जान सके कि हमें क्या लगाना है, क्या खाना है, कैसे लगाना है, जिससे हमारे बाल फिर से ग्रो कर सके। सबसे ज़्यादा अहम चीज़ जो है वो है स्ट्रेस। कोरोना के बाद से हम सबको बहुत सारा स्ट्रेस था, जिसकी वजह से भी मेरे बहुत सारे पेशेंट के बाल काफ़ी झड़ रहे थे। तो सबसे पहले तो हमें अपने आप को समय देना है, अपने आप को थोड़ा सा सेल्फ लव जिसे कहते हैं वो देना होगा। उसके बाद ही हम, मैं जो बता रही हूँ वो शायद आपके लिए थोड़ा सा यूज़फुल हो सके। सबके लिए यूज़फुल हो वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आप मैनेज करेंगे इस तरह से, अपने आप भी कोशिश करेंगे तो ये आपके लिए थोड़ा सा हेल्पफुल हो सकता है, ऐसा मेरा मानना है। और मैंने ये रेमेडी अपने खुद से ही पहले ट्राई की है, उसके बाद आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप मुझसे कोई ऑयल के बारे में पूछेंगे तो यूट्यूब पर बहुत सारी रेमेडीज़ है जो हम सब जानते हैं। वो सब हमारे यूट्यूबर बताते हैं कि ये तेल लगाना है, उसमें ये डालना है, वो डालना है, ये चीज़ खानी है जिससे आपके बाल वापस से ग्रो करने लगेंगे। बहुत सारी है। मैंने खुद भी बहुत सारी रेमेडीज़ जो है वो घर पे ट्राई की है और ख़ुद अपने आप पर भी वो अप्लाई की है, क्योंकि कोरोना के बाद से मेरे खुद के बाल भी बहुत ज़्यादा झड़ रहे थे, क्योंकि मुझे भी खुद बहुत सारा स्ट्रेस था। लेकिन सबसे पहला जो मैंने काम किया है वो यही है कि अपने आप को थोड़ा सा समय दिया है, थोड़ा सा अपने आप को मोटिवेट किया है कि कैसे मैनेज करना है अपनी लाइफ को, अपने आप को वगैरह। तो मैं सबसे पहले आपको एक ऐसा ऑयल बताने जा रही हूँ जो आप खुद से पहले ट्राई करिए, भले थोड़ा सा ही आप पहले बनाए। कैसे बनाना है वो मैं आपको आगे बता रही हूँ, लेकिन पहले आप कोशिश करिए कि खुद को स्ट्रेस फ्री रखें, उसके बाद धीरे धीरे ये तेल अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ये बेहतर हो सकता है। तो चलिए <laughs> वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे और जल्दी से तेल की रेसिपी आपको बता देती हूँ। अगर हम 250 ml के करीब तेल बनाना चाहते हैं तो उसका जो रेशियो होगा वो मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने खुद बनाया है। वैसे बहुत सारे यूट्यूबर घी यूज़ नहीं करते हैं ऑयल बनाने में, लेकिन मैं एक डॉक्टर हूँ, मैंने ये पहले खुद से ट्राई किया है, उसके बाद ही आप सभी के साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम 200 ml के करीब कोई भी तेल आप यूज़ करते हो, चाहे वो सरसों का तेल हो, तिल का तेल हो, नारियल तेल हो, कोई भी तेल आप 200 ml के करीब ले लीजिए। उसके बाद उसमें एक से दो चम्मच, एक चम्मच फाइव एम एल के करीब अगर होता है तो आप एक से दो चम्मच जितना उसमें कोई भी घी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी घी जो आप अपने घर में यूज़ करते हैं। उसके बाद एक से दो जो लवंग आता है वो आप ले लीजिए और इन सारी चीज़ों को आप पहले मिक्स कर दीजिए। लवंग को तोड़ना नहीं है दोस्त, उसको ऐसे ही आप उसमें डाल दीजिए। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा गर्म करेंगे। सब लोग मेथी दाना भी यूज़ करते हैं, लवंग की जगह आप पेपर आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने ये लवंग डाल के यूज़ किया है। तो आप से एक से दो लवंग ले लीजिए। उसके बाद इन तीनों चीज़ों को गर्म करने के लिए आप स्टोव पर रख दीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट धीमी आंच पर आप इसे गर्म कर सकते हैं और फिर उस दिन आपको ऐसे इसे ढक के रख देना है। इसको पूरे दिन और पूरी रात एक दिन के लिए आप इसे रख दीजिए। उसके बाद आप थोड़ा सा एक से दो चम्मच जितना मेथी दाना ले लीजिए और मेथी दाने को इसमें डाल दीजिए। और दूसरे दिन जब आप इसे यूज़ करेंगे तो मेथी दाना और लविंग को बाहर नहीं निकालना है, आपको उसे वैसे ही रखना है जैसे हमने डाला था। और फिर आपको इसे कोई भी कांच की बोतल हो उसमें ये भर देना है और इसे ऐसे ही यूज़ करना है। कांच की बोतल में ही रख के इसे यूज़ करना है, ना ही हमें इसे छानना है और ना ही किसी और में इसे ट्रांसफ़र करना है। हम जो भी कांच की बोतल पहले हम इस ले रहे थे वही आपको उसे यूज़ करना है, ठीक है। और <laughs> मैं तो खुद सिर्फ वीक में एक या दो बार ही यूज़ पर कर पाती हूँ क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं होता है। आप चाहे तो हफ्ते में दो या तीन बार भी लगा सकते हैं या सिर्फ हफ्ते में एक बार भी लगा सकते हैं।
एक से दो महीने के बाद आप देखेंगे कि जो हमारे छोटे छोटे बाल होते हैं, जो बेबी हेयर होते हैं, वो ग्रो करने लगे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वो दिख रहे हैं, वो दिखने लगेंगे समय के साथ। और आप धीरे धीरे तीन महीने, चार महीने जैसे ही आप इसे यूज़ करेंगे, आपको खुद रिज़ल्ट देखने को मिलेगा कि वाकई में ये काम कर रहा है। लेकिन इसके साथ साथ हमें खुद को खुश भी रखना है, ये बात भूलनी नहीं है। तो बस ये छोटी सी रेमेडी मैंने खुद पे ट्राई की है। मैं ये सात से आठ साल से कर रही हूँ ये चीज़ें और मुझ पर ये काफ़ी वर्क कर रही है और अभी भी ये मेरा सिलसिला चालू ही है। इसीलिए ही मैं अपने पेशेंट को ये यूज़फुल हो सके उसके लिए ये एक छोटा सा <laughs> वीडियो Share करना चाहती हूँ। आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स।